नमस्वार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्वों आने वाले पंच दिन परने वाले हैं बहुत महत्वन बतलाव जोने अगर आप शुनेंगे तो दोस्वों दावे के शाथ कहते हैं कि दोस्वों आप शबी का होस उड़ जाएगा जिया दोस्वों औ अब आपको अपनी जुनकाल में कुछ गलतियों को करने शे बजने क्या उश्यकता होंगी। जञे दोसों बहुत दिनों शे आप यह गलत्ती कर रहे हैं। और इन्हीं गलत्ती की वज़ाशे आपको जुनकाल में अभी तक शपलता की प्रापती नहीं हो रहले है। जिया दोसों आज के विडियों में हम आपको कुछ यशी महत्पुन ग्यान देने वाले हैं कुछ महत्पुन बात आपको शमझाने वाले हैं जिने दोसों आपको जानना आपके भुष के लिए बहुत यदा उशक है जिया दोसों क्योंकि दोसों यही बाते ही जो कि आपको आ आगे नहीं बलकि पीछे ढगर रहे हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और इन्हें शुरूश देकर अंध्र तक देखेगा जिया दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं शर्परतम दोस्तों जो भी भगवान भुलिनात के शच्चे भक बतादे कि आप शब्ष को पता दें कि शुल्श अनुम्वाब नहीं चाहते हैं जहां बी जाती हें अपने कारी निकाल कर वहाँ से चले आते यहां लेकिन दोस्तों आप शिभी को बताया दे की आपके जुनकाल में कुछ यह अंहोनी घट्नाई होती है जो कि आपको क्रोधित होने पर भी मज़बूर कर देती है जा कि आप शिप को बताया दे कि पिचले कई शालोंशी आप शबी के जुनकाल में लगातार शंकर शबश्याएं और परिशानियां ही चल रही है और दोसों इन शबी का मुख करण यहीं देखा जा रहा है कि आप जितना शबी के शामने अच्छे बनते हैं जितना आप चाहते हैं कि लोग आपको कभी भी गलत ना शमझे दोसों उतना ही लोग आपको गला शमयले लगते हैं उतना ही आपके उपर लोग उगलियां उठाने लगते हैं और आपके अच्छायों का आपके शिंपल रहने का आपके शाहर होने का शब लोग फाइदा उठाने के चकर में रहते हैं दोसों आपने यह बात देखा होगा दोस्टों आपने यह बात अपने जुनकाल में जरूरी देखे हैं, कि इस परकार आप अपने जुनकाल में बहुत शे मुशिवत में होने के बावज़ूद भी help कर देते हैं, दुसरे लोग को शंकटों से बाहर निकाल लेते हैं, यानि कि दोस्टों आप खुद जंकर्ट मे होने के बावजुद भी दूसरी लोग की आप मदद करते हैं और दोसों फिर भी लोग आपको ही गलत थेरा देते हैं आपके ही बावनाओं की कदर नहीं होती है वह जगा और आपको ही हर जगा से नुक्षान उठाना पड़ता है तो दोसों इनका अर्थ क्या है हम आप शिव मंदी होते हैं जिन पर आप शब्से ज्यादा भरोशा करते हैं आगर वही लोग आपको दोखा क्यों दे देते हैं वह दोसों आप उनकी नज्रों में खटक नहीं लगते ही जैंदोसों आप शबी को बता दें कि भी खुश्मिजाजी इंशान है कभी भी अपने आपको किस चाहिए के शामने दूखी व्यक्त नहीं करते हैं आप लोगों को कहते नहीं है शबीके शामने आप मुश्किरा कर मिलती हैं और दोस्तों यही मुश्कुराद यही आपका रुटुबा देखकर लोगों को आप शे खटकने लगती है यहां कि उनके अंदर जलन का भावना है वह उत्पन होने लगता है और दोसों इर्शया की भावनाशी आपकी अच्छाइयों का वह फायदा उठाता है कि दोस्वं आपके शात रहकर आपके शात गूमकर उन्हें आपकी जुनकाल की शारी बातें पता हो जाती है कि कौन शी आपकी कमजोरी है और कौन शाथ चीज आपके लिए ताकत है जे दोसों और जब उन्हें मौका लगता है तो दोसों वह आपकी कमजोर जगह पर ही लात मारते हैं यूँ कहें तो दोसों जिस जगह पर आपको नुक्षान जदा हो दोसों वेशे ही कदम उठाते हैं आपको हमेशा लोगों की नजरों में नीचा गिराने का प्रयाश करने लगते हैं तो दोस्तों आखिर कब तक आप इन शबी चीजों को शेहते रहेंगे दोस्तों अब वक्त आ गया है हम कहते हैं कि अपने जुनकाल में आप कुछ विशेज बातों का ध्यान जरूर रखेगा जे दोस्तों ये आपके जीवन के लिए बहुत ज़्यादा उशक है जे दोस्तों आपने बहुत दिन इस चीजों का शामना क्या है लेकिन दोस्तों अब आपको बिता दें कि अपने जुनकाल में आप कुछ बदलाव जरूर करें जे दोस्तों तभी जाकर आपको अपने जुनकाल में शबलताओं की प्राप्तों की जुनकाल में आपकी मंजिल तभी जाकर मिलेगी जे दोसों, तो दोसों कौन सी वह बात है, कौन सी वह गलती है, कौन शा वह भूल है, जो कि अब आपको अपनी जुनकाल में बिल्कुल भी नहीं करना है, दोसों जुनकाल के आप शेश शब से बड़ी और फैली गलतिया होती है, कि दोसों अंधा दून, किशे के उपर आप बिश्वास कर देते हैं, दोसों, आप दिल के जितना भी भोले होते हैं, दिल के जितने भी अच्छे इंसान होते हैं, उतना ही दिल से आप किशे के साथ तूरन जुड़ जाते हैं, जे दोसों, हलांकि दोसों, ये आपके लिए अच्छा शाबित हो शकता है, लेकिन दोसो आपको जुनकाल में अगर नीचे गिराती है तो दोस्तों आश्य अपने जुनकाल में आप इन बातों का दियान रखें कि कभी बेकिशी के उपर आप आँख पुन कर भरुषा बिल्कुल भी मत किजिएगा जेया दोस्तों जिन पर भी आपने जुनकाल में आँख मुंद कर विश्वास किया है, अपने कारिभार को इन पर छोड़ दिया है, tocarदो, आप मारे कारदो, हमारा हमें आप पर विश्वास है, लेकिं दोस्तों, end में आपको पता चलता है, कि उससी जगशे, काम गरबर हुआ है, उससी जगशे आपको नुक्षान हुआ है, तो दोसों, दिल को आपको बहुत यदा ठेश पहुंचता है तो दोसों, आश्री आपको इन बातों पर ध्यान लगना है कि जिस छेतर में, किसे भी छेतर में आप हो कारेस्तर पर हो, घर के माहौल में हो दोस्ते रिक्तिदारी जहां पर भी आप किसी से अटेंच्मेंट में हो जिनके शात रहते हो दोस्तों आख मुंद कर आप बिल्कुल भी अब भरुशा मत किजिएगा कि दोस्तों कलियुक का दौल चरा है हर को इंशान श्वार्थी बन गया है शबचे पहले वेग खुद का देखता है आप गड़े में चले जाए उन्हें इनका रती भर फरक नहीं पड़ता तो दोस्तों आपको ही अब शमलना होगा और दोस्तों जुनकाल में आप पहला बात याद रखें कि आख मुंद कर अपने सब कुछ किसी को पर बिल्कुल भी ना छोड़े हर कारियों की जांच करें हर चीज में अपना एक हाथ जरूर रखें पर दोस्तों आपकी जुनकाल की दूसरी जो बात है दोस्तों वह है कि पिछले शमय की जो भी बीती गई दर्दना जो पिछले शमय हुई परिशानी है तो उन्हें आप भूलने का प्रयाश करें जिया दोस्तों कि दूस्तों पिछले शमय की बातों को अगर आप अभी शोचेंगे तो आपकी जुनकाल में अवश्य आपको परिशानी होगी और आने वाली क्रियकलापों के बारे में आप अच्छी तरीकिस से शोच नहीं पाएंगे और दोसों अगर अच्छी तरीकिस से आप शोच नहीं पाएंगे तो दोसों किशी कारियों को करने में आपको मन ही नहीं लेगा और दोसों और दोस्तों आगे अपने जुनकाल में आपको कुछ और भी परिप्रतन करने हैं, जो भी आप अपने जुनकाल में कारी कर रहे हैं, जिसके भी शात रह रहे हैं, जो भी आपके जुनकाल की आदत है, दोस्तों उनमें भी आपको शुदार करना होगा, जो दोस्तों एक श्व विक्ति उनके शोच आपसे अलग है आपके अक्षे सोच है तो अनके बुरे शोच है तो 12n 산 Veil आपको पूरे शोच वालो विक्तियों से दूर रहना होगा YouTube 200 कि तिनसे कि वेच्छ वालों पीर विक्तियों से दूर रहना होगा जोओ तो दोस्तों आशे अपनी जुनकाल में आप इन बातों का ध्यान रखें और दोस्तों बहुत शुजातकों के शादेशा हुआ भी होगा कि पूरे लोगों के चकर में आप गलत आदत के शिकार हो गई और बाद में अब आप पस्ता रहे हैं जे दोस्तों अगर आप एशे जिवन से गुज के बारे में ज्या दोस्तों आप शिव को बता दें कि दोस्तों यह जो बात है आपके जुनकाल के लिए बहुत यह दावश्यक है और यह उनकाल में आपको शब्ची बड़ी यहां भूमिका निमाने वाली है ज्या दोस्तों आप शिव बता दें कि एक इंसान को अपनी को शत्य हैं लेकिन दोसों हम आप Caitlin को एक बात पटा दे कि इ απ को अब इसी बात का ध्यानधा है जो भी आप कार्य आपके लिए श्वाइँ है जिस कारियों में आप मेहनत कर रहे हैं क्या इस कारिया में उतना मेहनत लगना चाहिए जय之前 बात पर गौर कीजिएगा जिए दोसों क्यों आज की से बंदलता यूग में जितना भी आप हाड़ वर्क करते हैं उतना भी आपको अब श्मार्ट वर्क भी करना होगा जिए दोसों क्यों आप श्यूग बता दें कि आप अपने जुनकाल में बहुत ज़्यदा हाड़ वर्क करके जिवन में कमशे कम ये कमाघ़नार लेकिशान वहीं कोई व्यक्ति ओर्क करके दिन में ही लाकों के कमाते ही तो दोसों आप भी अपने जुनकाल में कुछ ऐसे तरीके सोचिए कुछ ऐसे विचार अपने मन में लाइए जो कि आप कर्श रखते हैं जे दोसों जिन से आपकी जुनकाल में बहुत यदा त्युरता शिगति आएंगी जे दोसों और एशी इश्रुवाट पर तरीके आप शिवी की जुनकाल में आपको एक दिन उंचायों तो लेकर दियान रखना चाहिए कि आपके शाथ जो भी बुरा वर्ता हुआ है जो भी परिशानियों का अपने पिछले श्युमें जेले हैं दोस्तों अब उन शभी का वाक्त धिरे-दिरे हटने वाले हैं और अब आपके जो भी जलने वाले हैं आपके जो भी शत्रू हैं उनको संतान और केरियर श्युमन्दी आपके जुनकाल में नए ने लाब आपको देखरों मिलेंगे शाथ आपको बतादें कि माता पिता का जो भी शहत पिछले शमी बहुती गड़बर च्छर रहा था दोस्तों यह श्युमें श्वास्त होंगे और जुनकाल में जो भी प्रेश अब भागे बदने के कारण में अब शीयुकर में केरेयर के जढमे भी आपको लाब मिलेंगे जो भी आर्ति दगियां चल रही थी पेशहों को लेकर कंजे थे दूसों वे सब्सक्रक्तर करके बैल ऐकन को प्रेश कर दें ताकि ओर शवी ग्यान बरदब वीडियो आप तक स सबसे पहले पहुँशके, धन्यवाद.